नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पर। साथियों, यूपी ट्रिपल एस सी lekhpal से संबंधित दो कोर्ट केसों में से एक कोर्ट केस हमारा बचा हुआ है और वो है कोर्ट केस की सुनवाई कल है हमारी, और कितने नंबर पे है? पाँच सौ पैंसठ नंबर पे है। अब देखो साथियों, ये जो कोर्ट केस है वो तीन कोर्ट केस हैं। अभी मैं स्टेटस दिखा दूंगा आपको, लेकिन आपने देख भी लिया होगा, लेकिन नहीं देखा होगा तो एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। पाँच सौ पैंसठ नंबर पे ये इस बार लिस्टेड किया गया है लखनऊ कोर्ट ब्रांच में, ठीक है। और दो तारीख का दिन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। अगर सुनवाई हो गई तो ये लगभग मान लेना कि कोर्ट केस समाप्त हो जाएगा। अगर सुनवाई नहीं हुई, जैसा कि, जैसे पाँच सौ पैंसठ नंबर पे थोड़ा सा पीछे है केस, तो सुनवाई होने के चांस कितने हैं वो तो कल ही मालूम पड़ पाएगा। लेकिन अगर कल सुनवाई हो गई तो ये मान लेना कोर्ट केस आपका लगभग समाप्त हो जाएगा। और इसमें कितने प्रश्न हैं? प्रश्नों की संख्या है चार साथियों, तो दो तो जीएस के प्रश्न हैं और दो ही हिंदी के प्रश्नों पर सुनवाई होनी है। और इसमें से कितने प्रश्नों पर बदलाव होगा, देखो कल भी जो धरना प्रदर्शन हुआ था उसमें जो सचिव ने ये बोला था कि हम हर हाल में मार्च में result देने के लिए मतलब तत्पर हैं, मतलब दे देंगे हम इसको मार्च में result. लेकिन एक उसने एक क्लोज ये जोड़ा था कि, कि result जब ही आएगा जब ये कोर्ट केस समाप्त हो जाएगा। इसका सीधा सीधा मतलब है कोर्ट केस पे डिपेंडेंट हो गया है ये केस, ठीक है। क्योंकि फिर बाद में अब देखो अगर ये कल सुनवाई हो गई तो कोर्ट केस समाप्त हो जाएगा, लेकिन कहीं ऐसा ना हो जाए कि कहीं जो उज्ज्वला वाले प्रश्न के चक्कर में बच्चे सुप्रीम कोर्ट चले जाएं। बस इतना ना हो तो आपका कोर्ट जो result है आपका 99% चांस है कि मार्च में आ जाएगा, ठीक है साथियों। तो अब मैं स्टेटस दिखा देता हूँ आपको जो कोर्ट केस का है, क्योंकि आपको मालूम नहीं पड़ेगा कि कैसे है वो। देखो साथियों, high court judiciary at Allahabad Lucknow bench वाला कोर्ट केस है ये, और जिसमें मैंने पहले भी बता रखा है और बहुत बार चर्चा की है उस कोर्ट केस की, तो कि कितने नंबर पे मतलब ये तुम्हारा लिस्टेड है। देखो पाँच सौ पैंसठ नंबर पे लिस्टेड है कि नहीं है। ये जो पाँच सौ पैंसठ नंबर पे सेकंड ऑफ मार्च, ठीक है, पाँच सौ पैंसठ नंबर पे लिस्टेड है। इसमें तीन कोर्ट केस हैं। एक तो ये तुम्हारा जो आपको विजिबल है छिहत्तर तिरसठ, ये वाला कोर्ट केस है, और एक है सेवन नाइन वन थ्री वाला कोर्ट केस है, और एक नाइन्टी नाइन वाला साथियों कोर्ट केस है। तो ये इतने कोर्ट केस इसमें अभी लिस्टेड हैं। अब तीनों कोर्ट केसों को मर्ज करके एक ही बना दिया गया है और इसमें प्रश्नों की सुनवाई होनी है चार की। अब देखो सीधी बात है, पाँच सौ पैंसठ नंबर मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा पीछे है, लेकिन सुनवाई होने में ऐसा कुछ भी नहीं है कि पीछे होगा तो हो नहीं पाएगी, हो भी सकती है, लेकिन थोड़ा सा तो दिक्कत है कि कल कोर्ट की केस केस की सुनवाई होगी या नहीं होगी, ठीक है। तो ये तो कल ही मालूम पड़ पाएगा, वैसे एक बजे तक मालूम पड़ जाएगा आपको कि सुनवाई होगी कि नहीं होगी, ठीक है। उसके बाद अगर नहीं होगी तो अगली डेट मिल जाएगी, लेकिन डेट बहुत लंबी नहीं मिलेगी। आप ये मान के चलिए कि डेट अगर मिलेगी भी तो बहुत लंबी नहीं मिलेगी, डेट बहुत जल्दी से मिल जाएगी आपको, क्योंकि बीच में ये होली का सिस्टम है तो फिर उसमें छुट्टियाँ पड़ जाएंगी कोर्ट की।
तो साथियों, जैसे दो जीएस के प्रश्न हो गए, जीएस के दो प्रश्न आपको मालूम है, एक प्रश्न तो एनएच टू वाला है, एक बाउंड्री वाला प्रश्न है, और हिंदी के दो प्रश्न हैं, एक कारक चिन्ह वाला प्रश्न है, एक सूर्य गुलाब वाला प्रश्न है। तो चार प्रश्नों पे अभी विवाद है। चार प्रश्नों में से क्या होगा क्या नहीं होगा वो तो अब कोर्ट केस की सुनवाई के बाद मालूम पड़ेगा। लेकिन जैसा कि जो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने किया था कि एक प्रश्न के दो प्रश्न, एक प्रश्न के दो ऑप्शन मान लिए थे, क्या इस बार भी दो दो ऑप्शन माने जाएंगे? अगर दो दो ऑप्शन माने जाएंगे तो और ज़्यादा समस्या इसमें होने वाली है। और वही बात वाली बात है कि बच्चे इसी के चक्कर में दुविधा में हैं कि अभी इसमें कोर्ट केस का वो आने दो, तब हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, इस प्रकार की चर्चा है। और अगर ये ना हो तो बेहतर है, क्योंकि आपका result मार्च में आ जाएगा अगर ऐसा नहीं होगा तो। दूसरी चीज़ साथियों, कल ही क्लियर हो गया था, सचिव ने ये बोला था कि 20 से बाईस हज़ार हम छात्रों को बुलाएंगे। जैसा कि मैं पहले से बोलता चला रहा हूँ आपसे मैं, रीज़न क्या है, क्यों बुलाएंगे? रीज़न सबसे बड़ा यह है कि साथियों, इसके बीच में जो lekhpal भर्ती जुलाई में हुई थी परीक्षा, मान लो इकतीस जुलाई को परीक्षा हुई थी, आपको मालूम है, इकतीस जुलाई से अब कितना समय हो गया है, अब ये फरवरी चल रही है, फरवरी एंड हो गई, मार्च शुरू हो गया, अब मार्च एक, एक मार्च है आज, अब, अब लगा लो साहब कितना समय गुजर चुका है और ज्वाइनिंग आते आते वही जुलाई हो जाएगी। तो पूरी एक साल के अंदर जितनी भी भर्तियां हुई हैं, बहुत सारी भर्तियां इसमें कंप्लीट हो गई हैं। यूपी में भी बहुत सारी भर्तियां कंप्लीट, सबसे बड़ा इंपैक्ट है इसका यूपीएसआई का, जो मैं बार बार कहता हूँ। यूपीएसआई की वजह से इसकी cut-off बहुत कम जाने वाली है, जनरल की भी cut-off बहुत कम जाएगी और इसका इम्पैक्ट एक से दो नंबर हंड्रेड परसेंट जितनी भी cut-off जाती है उससे कम जाएगी। जैसे अब तुम कहोगे ऐसे कैसे मालूम पड़ेगी पहले से cut-off, आपको cut-off मालूम नहीं पड़ती साथियों। जैसे मान लो कि बेहतर cut-off गई जनरल की, जो जनरल के साथी हैं उनकी cut-off बेहतर गई DV के लिए, अब बेहतर गई cut-off तो बहुत ज़्यादा इंक्रीमेंट देखने को नहीं मिलेगा cut-off में, दो नंबर या तीन नंबर मुश्किल से मुश्किल देखने को मिलेगा। मान लो कि बेहतर से चौहत्तर हो जाएगी, पचहत्तर हो जाएगी, इससे ज़्यादा नहीं बढ़ेगी। रीज़न क्या है, अगर हाँ ये तुम्हारी cut-off यूपीएसआई वाले नहीं जाते और वो भी DV करा लेते तो ये cut-off एक दो नंबर और बढ़ जाती है उससे भी, तो ठीक है, तो ज़्यादा नहीं बढ़ेगी। दूसरा, अब ये तो मालूम स्पष्ट हो ही गया कि बाईस हज़ार छात्र हैं तो बहुत बड़ा नंबर है ये बाईस हज़ार, आप देख के लेना आप कितना बड़ा नंबर है ये, इतने बच्चे ढूंढने से नहीं मिलेंगे। लेकिन अब वो इसमें से बहुत सारे बच्चों का सिलेक्शन हो चुका है, वो DV नहीं कराएंगे, इसलिए ज़्यादा छात्रों को बुलाया जा रहा है। यही सबसे बड़ा कारण होता है और ये अच्छी बात भी है, गलत बात नहीं है, ये अच्छी बात है कि जॉब खाली नहीं जाए क्योंकि वेटिंग लिस्ट का प्रावधान नहीं होता है। तो साथियों, कल का दिन हमारे लिए बहुत बड़ा दिन है, कल हमारी सुनवाई हो गई तो ये मान लेना कि कुछ ना कुछ निर्णय हमको देखने को मिलेगा। अगर सुनवाई नहीं हुई तो एक डेट और मिल सकती है आपको। दूसरा, कहीं दो दो ऑप्शन माने तो कहीं बच्चे दोबारा से इस कोर्ट को छोड़ के सुप्रीम कोर्ट ना चले जाएँ, बस इस बात का ही आ, वो रहेगा कि ये जाने नहीं चाहिए बच्चे। मतलब अब देखो जो कुछ है वो ठीक है, अब result आना चाहिए, इस भर्ती को क्लियर कराओ और नई भर्ती दो, ठीक है, तभी कुछ बच्चों का भला होगा, या इसी भर्ती में अटके रहोगे तो नई भर्ती नहीं आएंगी। ठीक है साथियों, जैसा कि मान लें मैं आपको नई भर्ती आनी चाहिए और जो वीडियो री एग्जाम है वो होना चाहिए, बंद रोगा एग्जाम होना चाहिए, बहुत सारे एग्जाम अटके हुए यूपी ट्रिपल एस सी के वो कराए, बस इसी भर्ती में ना अटके रहे। ठीक है साथियों, आप मेरी सबसे अपील यही है कि कल लगभग मान के चलो कि हमारे लिए अच्छा दिन हो, कि हमारे लिए मतलब result इस, मतलब इसका कुछ ना कुछ देखने को मिले कोर्ट में और ये कोर्ट केस समाप्त हो और इसका रिजल्ट आए और आपको ज्वाइनिंग मिले और नई भर्ती आए, नए बच्चों को भी ज्वाइनिंग मिले। ठीक है साथियों, बहुत बहुत धन्यवाद आपका पूरी वीडियो सुनने के लिए।